नमस्कार दोस्तों, मैं विनीता Vini Cooking Channel में आपका स्वागत करती हूँ। फ्रेंड्स, हमारी आज की रेसिपी है tomato puree. तो आइए बनाना शुरू करते हैं। इसके लिए मैंने यहाँ पे दो किलो टमाटर लिए हैं, ये छोटे वाले टमाटर हैं और इसको मैंने अच्छे से धोकर साफ़ कर लिया है, बिल्कुल सुखा लिया है। अब हम इसको काटेंगे, इसको ऊपर वाला हिस्सा इस तरह से निकाल देंगे और इसको दो टुकड़ों में काट लेंगे। अगर टमाटर का साइज़ छोटा है तो आप उसको इस तरह से दो टुकड़ों में काट लीजिए और अगर साइज़ थोड़ा बड़ा है तो उसके चार टुकड़े कर सकते हैं। तो इस तरह से छोटे टमाटर के दो टुकड़े और बड़े टमाटर के, ये थोड़ा साइज़ में बड़ा है तो इसके हम चार टुकड़े करते हैं। किस तरह से, ये देखिए इस तरह से और इस तरह से हमने इनको काट लेना है। तो इसी तरह से हमने सभी टमाटर को काट लेना है। तो ये सारे टमाटर काट के मैंने एक स्टील के बर्तन में डाल लिए हैं। ये स्टील के बर्तन में ही tomato puree बनानी चाहिए, सिल्वर का बर्तन tomato puree बनाने के लिए हम यूज़ नहीं करेंगे। तो इसको हमने मैंने गैस के ऊपर रख दिया है, कोई पानी कुछ भी नहीं डाला है। गैस के ऊपर बिल्कुल धीमी आंच के ऊपर रख के इसको मैंने ढक दिया है और बीच-बीच में हम इसको हिलाते रहेंगे। तो ये देखिए अब इसको पाँच मिनट हो गए रखे हुए, तो इसको मैंने हिलाया तो इसमें देखो सभी टमाटर ने अपना पानी छोड़ दिया है। तो इस तरह से मैश करते हुए हमने इसको हिलाना है और इसको कम से कम हमने 25 से 30 मिनट तक पकाना है और बीच-बीच में हम इसी तरह से इसको हिलाते रहेंगे ताकि टमाटर जो है वो नीचे ना लगे। और जैसे-जैसे हम इसको हिलाएंगे इसको दबा दबा के चलाते रहेंगे। तो फिर से हम इसको ढक के रख देंगे, फिर से इसको हिलाएंगे इस तरह से। फ्रेंड्स ये देखिए अब इसको काफ़ी देर हो चुकी है, कम से कम 25 मिनट हो चुके हैं रखे हुए। पानी भी काफ़ी हद से जो टमाटर का निकला था वो काफ़ी हद से सूख चुका है। इसको इस तरह से हम मैश कर लेंगे। सभी टमाटर मैश हो जाएं तो ये समझिए कि आपकी प्यूरी जो है वो बनने के लिए रेडी है। अब हम इसके अंदर दो चम्मच चीनी के डाल देंगे और दो ही टेबलस्पून हम इसके अंदर नमक ऐड करेंगे। दो किलो टमाटर हैं तो दो दो की क्वांटिटी इस तरह से रहती है स्पून की। तो इसको अब हम अच्छे से मिक्स कर देंगे और दो मिनट के लिए और पकाएंगे इसको, ताकि हमारी चीनी जो नमक है वो अच्छे से इसके अंदर घुल जाए। तो इसको अच्छे से इस तरह से दबाते हुए चलाते रहेंगे और उसके बाद हम गैस की आंच को बंद कर देंगे और इसको ठंडा होने के लिए रख देंगे। ये देखिए इसको ठंडा हो गया है ये हमारा puree. तो जब बिल्कुल ठंडा हो जाए तभी हमने इसको इस तरह मिक्सी डार, जार में डालकर इसको बीट करना है। गरम को आप मिक्सी जार के अंदर मत बीट कीजिए क्योंकि इसका लिड खुल जाएगा और सारा ये किचन में फैल जाएगा। तो आपने इसको बिल्कुल ठंडा होने के बाद ही इसको इस तरह से मिक्सी जार में बीट करना है। तो मैंने इसको बीट कर लिया। अब हम इसको छानेंगे। इसके लिए मैंने एक बर्तन लिया है, उसके ऊपर इस तरह से छालनी रखेंगे और सारे टमाटर puree को इस तरह छान लेंगे ताकि इसके अंदर कोई भी बीज है या कोई टमाटर का छिलका है तो वो छन जाए। तो उसको भी हम जो भी puree जब हम इसको छानेंगे तो जो पीछे बचेगा छिलका या कुछ भी बचेगा तो उसको भी हम वेस्ट नहीं होने देंगे, उसकी भी हम चटनी बनाएंगे, वो भी बहुत टेस्टी बनती है। तो दो कोट के अंदर ये puree हुई है तो मैं इसको अच्छे से छान लूँगी। तो इसको अच्छे से बिल्कुल ही इस तरह से दबाते हुए आपने puree को, पूरी puree को छान लेना है। तो ये देखिए इस तरह से लास्ट में इस तरह से बच जाएगा। इसको हम फेंकेंगे नहीं, इसकी चटनी बनाएंगे, बहुत ही टेस्टी और यम्मी बनती है। तो इसको प्लेट में निकाल लेते हैं हम। इसी तरह से दूसरा भी छान लेते हैं। काफ़ी गाढ़ी puree बनी है हमारी। तो ये मैंने पूरी छान ली है puree. तो इसको अब हम एक फिर से एक बर्तन में डालेंगे, स्टील के बर्तन में ही इसको डालेंगे और इसको कम से कम पंद्रह से सोलह मिनट के लिए और पकाएंगे, और वो भी बिल्कुल मीडियम आंच के ऊपर, क्योंकि हमने इसको एक महीने के लिए रखना है। अगर आप जल्दी यूज़ करना चाहते हो तो फिर आप इसको चाहे ना पकाओ, बिना पकाए हुए आप इसको कम से कम चार से पाँच दिन के लिए फ्रिज में रख सकते हो। अगर आप इसको दस से पंद्रह दिन के लिए रखना चाहते हो तो आपको इस puree को फिर से बनाना पड़ेगा। इस तरह से गैस के ऊपर हमने मीडियम आंच के ऊपर हमने इसको रख देना है और इसको हिलाते रहना है दस से पंद्रह मिनट के लिए। इसको ढकना नहीं है। ये देखिए puree गाढ़ी होनी शुरू हो गई है और इसमें अच्छा सा कलर भी आना शुरू हो गया है। अगर आप इस puree को और भी अच्छा कलर देना चाहते हैं तो आप इसके अंदर चुकंदर भी डाल सकते हैं काट के, और जब उसमें एक चुकंदर का अच्छा सा कलर आ जाए तो आप उसको निकाल दीजिए। तो इस तरह से हम ये देखिए गाढ़ा हो गया है, उबाल भी आ रहा है। तो कम से कम हमने इसको पंद्रह से सोलह मिनट के लिए इसी तरह इसके ऊपर पकाना है। आपको पता लग जाएगा जब आप इस स्पून के साथ इसको हिलाते हैं तो बिल्कुल स्पून के पीछे ये लगी रह जाती है। तो इसका मतलब ये है कि ये देखिए अभी इसमें स्पून में ये देखिए पीछे अभी नहीं है, ये देखिए अब लग गई है। थोड़ा सा ये इससे पता चल जाता है कि इसकी थिकनेस कितनी है चटनी की। तो इस तरह से puree की चटनी, puree का थिकनेस का हमें पता चल जाता है। तो अब हम क्या करते हैं कि जो हमने ये निकाला था छान, जो छिलका टमाटर का छान के रखा था, वो उसको हम चटनी बनाएंगे। मैंने एक बर्तन ले लिया, उसके अंदर मैंने देसी घी का एक टेबल स्पून डाला है, इसमें जीरा डाल दिया आधा टेबल स्पून, और वो puree हमने इसके अंदर जो छिलका बचा था वो हम इसके अंदर डाल देंगे और इसको पकाएंगे बिल्कुल स्लो आंच के ऊपर। और इसमें नमक तो पहले है ही, तो थोड़ा सा नमक ऐड करेंगे और दो टेबल स्पून चीनी के, जितना आप मीठा खाना चाहो उसी हिसाब से आप इसके अंदर चीनी डाल सकते हैं।
थोड़ा सा धनिया भी आप डाल सकते हैं, सूखा धनिया या फ्रेश धनिया भी डाल सकते हैं, मेथी भी आप इसमें डाल सकते हैं। तो ये बहुत ही अच्छी चटनी, ये देखिए कितना अच्छा कलर और शाइनिंग कलर आया है चीनी डालने से। तो इसको आप लंच के साथ, सुबह ब्रेकफास्ट में परांठे के साथ खाइए, बहुत ही अच्छी लगती है ये चटनी, खाने में बहुत ही यम्मी है। तो हमारी प्यूरी भी ठंडी हो चुकी होगी, ये देखिए अब बिल्कुल ठंडी हो चुकी है। मैंने इसको गैस से उतार के रख दिया था पंद्रह से सोलह मिनट तक पकाने के बाद। तो ये देखिए पूरी थिक हो चुकी है। अब हमने इसको, इसके अंदर हमने दो टेबलस्पून हमने विनेगर के डालने हैं, तो ताकि ये ख़राब ना हो हमारी प्यूरे। तो एक महीने तक आप इसको फ्रिज में रख सकते हैं। जब भी आपका, आपके पास अगर कोई टाइम नहीं है, आप कोई सब्जी भी बनाना चाहते हैं, जैसे कि हम सेव भुजिया की सब्ज़ी बनाना चाहते हैं या बूंदी की सब्ज़ी बनाना चाहते हैं, तो एक बर्तन में ये प्यूरे डालिए, नमक मिर्च हल्दी सब कुछ डालिए और साथ में पानी डाल के आप उसमें सेव भुजिया या बूंदी या कुछ भी डाल के इसकी सब्ज़ी फटाफट बना सकते हैं। तो ये बहुत ही अच्छी प्यूरी बन के रेडी हो गई है। अब हम इसको बर्तन में डालेंगे। कांच का बर्तन ही इसको ऑब्जर्व करने के लिए आप यूज़ कीजिए। इसको मैंने अच्छे से धो के धूप में सुखा लिया है। गीला बर्तन नहीं होना चाहिए, नहीं तो प्यूरे ख़राब हो जाएगी। तो इसको इस तरह से मैंने भर के रख दिया है, ढक्कन दे देंगे और इसको फ्रिज में हम रख सकते हैं कम से कम एक मंथ के लिए। तो बहुत ही अच्छी प्यूरे बन के रेडी हुई है। आप भी इसको रेसिपी को अपनी किचन में ट्राई कीजिए। ये देखिए चटनी के ऊपर मैंने धनिया डाला है कट के, तो ये भी खाने में बहुत टेस्टी बनती है। मज़े लीजिए खाने के। तो फ्रेंड्स, आपको मेरी रेसिपी कैसी लगी तो मुझे आप ज़रूर बताएँ, और अगर आपने मेरे इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो प्लीज़ सब्सक्राइब करें। Thank you.